वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर हम लोग इंडियन हिस्ट्री के क्वेश्चंस को कवर अप कर रहे हैं। टोटल जो है 3000 क्वेश्चंस कवर अप करेंगे और आज मतलब 1500 क्वेश्चन हमारे खत्म हो चुके हैं और 1501 नंबर के क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। अच्छा, यहाँ पर आगे बढ़े इससे पहले एक चीज़ और आपको बताऊँ कि अगर आप समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एआरओ की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए डेली बेसिस पर एक आपका टॉपिक टारगेट प्लानर, ठीक है, ये हमने एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें डेली बेसिस पर आपको टॉपिक्स प्रोवाइड किए जाएँगे कि नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर आप कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर अप करें, और ये बेहद ज़रूरी है। अगर आपने इन टॉपिक्स को कवर अप कर लिया अगले 24 घंटे में तो आप देखिएगा धीरे-धीरे करके आपके अंदर ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। उसके बाद समीक्षा अधिकारी तो छोड़िए, इसके बाद जो पीसीएस का एग्जाम होना है 2024 का, उसमें भी आप एकदम फतेह हासिल करके आएँगे, बशर्ते डेली बेस पर जो टारगेट्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं वीडियो सीरीज के माध्यम से, उसको सीरियसली कवर अप करिए, किसी भी हालत में उसको छोड़िए मत। और देखिएगा जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा आपके अंदर कॉन्फिडेंस दुगना तिगुना चौगुना हो जाएगा और फिर कोई भी एग्जाम आपके सामने आ जाए 100% आप सफल हो जाएँगे। सो, उसी के लिए हमने उसको स्टार्ट किया हुआ है और उसका वीडियो जो है आप देख सकते हैं आज अपलोड करा गया है। पहले 24 घंटे के आपको क्या कवर अप करना है, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन डेली बेस पर मिलते रहें। पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि अंग्रेजों ने भारत को 1947 में स्वतंत्रता प्रदान कर दी थी। कारण क्या था कि अंग्रेज जो थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद निर्बल हो गए थे, उनके अंदर ताकत बची नहीं थी। तो भैया देखो, कथन और कारण दोनों सही है, कोई भी आपको ऐसे ही तो छोड़ता नहीं है। उसके दो रीजंस होते हैं, या तो आपके पास अब कुछ बचा ही ना हो, दूसरा ये कि अब सामने वाले के अंदर इतनी ताकत ही ना हो कि आपको कंट्रोल कर पाए। तो यही केस हुआ था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें, अंग्रेज बेहद कमजोर हो चुके थे। तो क्रिप्स ने हाउस ऑफ कॉमन्स में एक बात बोली थी, उसने बोला था कि एक विकल्प यह था कि भारत में भारी दमन चक्र चलाया जाए, लोगों को मारा जाए और उसके बाद जो है भारत में अनेकों सालों तक ब्रिटिश फौजें जो है वहां पर तैनात रहें और उसके बाद वो अपना कंट्रोल करती रहें। और ऑब्वियस सी बात है, ये जो है किसी भी हालत में ब्रिटेन के लोग जो थे उसको परमिट, परमिट नहीं करते, वो नहीं चाहते कि हज़ारों लाखों लोगों को मार दिया जाए जस्ट उन पर हुकूमत करने के लिए, ठीक है। और क्योंकि अगर ब्रिटेन की बात करें तो उस समय उनके पास में जो था पहले ही जनशक्ति की कमी थी और मतलब ये सब चीज़ जो किसने बोली थी आपकी, क्रिप्स ने बोली थी हाउस ऑफ कॉमन्स में। सो इस तरीके से हमारे इस आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए जो होगा वो यहाँ पर हमारा सही आंसर आएगा। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि भारतीय स्वाधीनता विधेयक, इसको राजकीय स्वीकृति ये कब मिली थी? अब ये 18 जुलाई 1947 को मिली, 19 जुलाई 1947, 20 जुलाई 1947 या फिर 21 जुलाई 1947। तो भैया ये तारीख है आपकी 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। भारतीय स्वतंत्रता विधेयक, ये डेट्स बता रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा, याद रखिएगा, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। इसमें ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली, इनके द्वारा हाउस ऑफ कॉमन्स में इंडिया का जो फ्रीडम लेजिस्लेचर लेजिस्लेचर था या फिर विधेयक था, इसको पेश किया गया था। 15 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, अगली इंपॉर्टेंट डेट 15 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, इसको जो आपका हाउस ऑफ कॉमन्स था उसके द्वारा, उसके बाद अगले दिन 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हाउस ऑफ लॉर्ड्स के द्वारा इसको स्वीकृत कर दिया गया, इसको पारित कर दिया गया। और फाइनली 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय स्वतंत्रता विधेयक जो था उसको राजकीय स्वीकृति दे दी गई। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में एक कथन दे रखा है, एक यहाँ पर आपको कारण दिया हुआ है। कथन है यहाँ पर कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इसने माउंटबेटन योजना को स्वीकार किया। कारण क्या है कि वह जो थी दो राष्ट्र यानी कि दो अलग-अलग राष्ट्र सिद्धांत को मानती थी। अब देखो ये क्वेश्चन जैसे ही आप देखोगे आपको एक बात तो एकदम क्लियर हो जाएगी कि भैया पहला स्टेटमेंट तो चलो बात सही है, बट दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल भी सही नहीं हो सकता क्योंकि कांग्रेस
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
कभी भी नहीं चाहती थी कि दो अलग-अलग राष्ट्र बने, ठीक है। लेकिन जब सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे, लोग मारे जा रहे थे, जानवरों की तरह एक दूसरे का कत्लेआम मचा रहे थे, उस मोमेंट पर मजबूर होकर इस विकल्प को चुनना पड़ा था। सो आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन सी, यानी कि ए जो है वो सही है और आर जो है वो गलत है। अच्छा, बहुत सारे लोग आज की डेट में महात्मा गांधी को बहुत कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं क्योंकि उन्होंने कुछ ना पढ़ा है ना कुछ समझा है और सिर्फ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के वो छात्र हैं तो उनको कहाँ कुछ पता होगा। बट अगर आपके साथ में भी कोई ऐसा है तो उसको सही ज्ञान ज़रूर दीजिए। एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बट इसके साथ साथ में मतलब जो आपका ज्ञान है वो दूसरों के पास भी पहुंचना चाहिए। लोग सिर्फ जो है व्हाट्सएप ज्ञान की मदद से ऐसी मतलब चीज़ें ना बोलें, ठीक है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत विभाजन के संदर्भ में उन्नीस सौ सैंतालीस में नियुक्त सीमा आयोग, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? मुझे लगता है कि 100 परसेंट आपको पता होगा, हो ही नहीं सकता आपको ना पता हो। ये हम बात कर रहे हैं किसकी? रेड क्लिफ, ठीक है? रेड क्लिफ लाइन जो थी, ये 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, इसको भारत विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच में ये एक सीमा खींची गई थी। और इनके अगर हम पूरे नाम की बात करें रेड क्लिफ के, तो पूरा नाम था सर सिरिल रेड क्लिफ, ये इनका पूरा नाम था और इनकी अध्यक्षता में ही सीमा आयोग जो है उसको बनाया गया था। और 88 मिलियन लोगों के बीच तकरीबन फोर फाइव डबल जीरो यानी कि साढ़े चार लाख किलोमीटर क्षेत्र को न्यायोचित रूप से विभाजित करने के लिए इसको अधिकृत किया गया था। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हो इसमें आपसे पूछा गया है कि 14 जून उन्नीस सौ सैंतालीस, ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट। देखो कांग्रेस ने, कांग्रेस का जो दिल्ली अधिवेशन था उसमें भारत के विभाजन का प्रस्ताव जो था उसको स्वीकृत किया गया और इस अधिनियम मतलब ये जो अधिवेशन था इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। आपको यहाँ पर क्या बताना है कि इस अधिवेशन के अध्यक्ष का नाम यहाँ पर बताना है। अब ये जो थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, या फिर ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, या फिर ये थे आपके आचार्य जे बी कृपलानी, या फिर इनका नाम था जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। सो यहाँ पर जो आंसर होगा, सो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा, ऑप्शन सी, यानी कि आचार्य जे बी कृपलानी। एक यहाँ पर संशोधन जरूर है, ये 14 जून नहीं है, ये 15 जून है, ठीक है। सो अगर हम बात करें 15 जून उन्नीस सौ सैंतालीस की, तो जिस टाइम पर कांग्रेस महासमिति ने दिल्ली में भारत के विभाजन का प्रस्ताव स्वीकृत किया था, उस टाइम पर कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे आपके जे बी कृपलानी। इस प्रस्ताव को जो गोविंद वल्लभ पंत थे इन्होंने प्रस्तुत किया था। अगर समर्थन की बात करें, मौलाना आजाद ने इसका समर्थन किया था जो कि पहले अगेंस्ट थे ये विभाजन के। और अगर सरदार पटेल और पंडित नेहरू की बात करें तो उन्होंने भी इस प्रस्ताव का समर्थन किया था। नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जेबी कृपलानी, इन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दे दिया था। कृपलानी ने जब रिजाइन किया तो उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वो कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने। 1948 की बात करें तो उसमें कांग्रेस का जयपुर अधिवेशन हुआ, उसमें पट्टाभी सीतारमैया ये कांग्रेस के अगले अध्यक्ष बनाए गए। और 1950 की बात करें तो 1950 में कांग्रेस का नासिक अधिवेशन हुआ, जिसमें पुरुषोत्तम दास टंडन ये कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने, ठीक है। तो ये सारी चीजें याद रखनी। बाकी 1951 से 54 तक पंडित नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष बने और बाद में वो प्रधानमंत्री बने और पार्टी का भी उन्होंने नेतृत्व किया, ठीक है। चलो इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि नई दिल्ली, इसमें उन्नीस सौ सैंतालीस में जो आयोजित हुई अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में निम्नलिखित में से किसने विभाजन के प्रस्ताव का समर्थन किया। सो अभी हमने इसके आंसर की बात करिए, आंसर क्या होगा यहाँ पर हमारा? अबुल कलाम आज़ाद, जो कि पहले जो थे अगेंस्ट थे इस विभाजन के, बाद में जो था इन्होंने समर्थन दिया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ सैंतालीस के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में जो था उन्होंने इसको बोला था कि समर्पण के रूप में इसको लिया। अब ये डॉक्टर किचलू थे, पुरुषोत्तम दास टंडन थे, जवाहरलाल नेहरू या फिर जीवी पंत। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर हमारा? डॉक्टर किचलू, ठीक है। ये जो थे डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, इन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस में जो कांग्रेस कमेटी की बैठक हुई थी उसके द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में उन्होंने इस चीज़ को लिया। और पंजाब प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष थे ये डॉक्टर किचलू, और विभाजन के ये प्रबल विरोधी थे, ये नहीं चाहते थे कि विभाजन हो। भारत जब स्वतंत्र हुआ तो उसके बाद इन्होंने स्वयं को कांग्रेस पार्टी से अलग कर लिया और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से ये जुड़ गए थे। चलिए इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के 14 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को संपन्न, ये 14-15 जून होगा, दो दिन चला था ये, उसको संपन्न हुई थी जो बैठक, उसमें भारत विभाजन के विपक्ष में किसने मतदान किया था। अब ऑब्वियस सी बात है, अभी हम देख चुके हैं अबुल कलाम आज़ाद, इन्होंने समर्थन किया था, ठीक है। और सरदार पटेल की बात करें तो इन्होंने भी समर्थन किया था। अब यहाँ पर जो आप नाम देख रहे हो खान अबुल गफार खान की, तो इन्होंने इसका विरोध किया था। अब ये जो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक हुई जिसमें भारत और भारत विभाजन के विपक्ष में दो लोग थे, एक थे आपके खान अबुल गफ्फार खान, कमेंट सेक्शन में बताइएगा इनको और किस किस नाम से जाना जाता है, और दूसरे थे आपके डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू। इसके अलावा पुरुषोत्तम दास टंडन ने भी इसका विरोध किया था, विरोध में या फिर विपक्ष में इन्होंने मतदान किया था, ठीक है। चलो इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है 14-15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की जो मध्यरात्रि थी उसमें केंद्रीय असेंबली में इकबाल का गीत हिंदोस्तां हमारा और जनगण मन ये गाया किसने था, ठीक है, किसने ये गाया था आपको यहाँ पर ये बताना है। अब ये रामेश्वरी नेहरू थे, ये मीरा बेन थी, ये सुचेता कृपलानी थी, या फिर ये एम एस सुब्बालक्ष्मी थी। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? सुचेता कृपलानी। इन्होंने जो ये पूरा आपका केंद्रीय असेंबली में मध्यरात्रि में चला था तो उसमें जनगण मन और इकबाल का गीत की सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, ये इन्होंने गाया था। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और that will be the last question of this session. So यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारत जो था वो स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। अब ये लॉर्ड माउंटबेटन थे, ये आपके सर स्टेफर्ड क्रिप्स थे, सी राजगोपालाचारी थे, या फिर थे ये आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। I hope कि 100% आपको पता होगा लॉर्ड माउंटबेटन यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा। ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे 1947-48 और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, इनका नाम कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा और कब से कब तक रहे ये भी बताइएगा, ठीक है। सो इसी के साथ अब आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप ये वाला वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डेली बेस पर जो आपको टारगेट असाइन किया जा रहा है उस टारगेट को अचीव करके वीडियो सेक्शन में जो कमेंट है तो कमेंट करके बताइएगा कि आपने अचीव कर लिया। Thank you so much, have a nice day, bye bye.